नमस्कार, Vrushali's Recipe and Decor में आपका स्वागत है। पिछली बार मैंने आपको किचन का जो विंडो है उसका क्लीनिंग दिखाया था। आज हम देखेंगे gasstove का क्लीनिंग। हम जब खाना बनाते हैं तो वो गर्मी के कारण ये आजू-बाजू में जो चिकनाहट हो जाती है और ये बहुत ही ज़्यादा पक्का हो गया है मेरे यहाँ। तो आज हम मैं इसका क्लीनिंग किस तरह से बहुत ही आसानी से करना है वो मैं आज दिखाने जा रही हूँ। इसके लिए मैंने एक बाउल में थोड़ा सा पानी लिया है। जितना भी हमको सॉल्यूशन बनाना है हम उतना पानी लेंगे। और मेरे पास है ये कॉस्टिक सोडा, उसको मैंने वन टेबलस्पून लिया है। हम इसको अच्छे से चम्मच की हेल्प से मिक्स कर लेंगे, पूरा घुलने देंगे। और इस सॉल्यूशन को एक पुराने टूथब्रश की हेल्प से या किसी भी ब्रश की हेल्प से आप इसको बर्नर के आजू-बाजू में लगा देते हैं। इस तरह से मैं लगा रही हूँ और ये बस मैं लगा के रखूँगी। और ये काफ़ी असरदार लिक्विड है और ये बहुत ही आसान तरीका है। तो इस तरह से मैंने गैस बर्नर के आजू-बाजू में सब जगह मैं इसको लगा रही हूँ। ये देखिए, मैं ये जो सोल्यूशन हमने बनाया है वो सब जगह मैंने लगा दिया है। और एक पुराने ब्रश से भी आप इसको लगा सकते हो। ये देखिए, इस तरह आसानी से बिना हाथ लगाए हम इसको लगा सकते हैं। और हम इसको 10 से 15 मिनट तक ऐसे ही रखेंगे। मेरा कुछ ज़्यादा ही चिकनाहट भरा था इसलिए मैं 10 से 15 मिनट रखूँगी। और ये अंदर का जो बर्नर है वो निकाल के यहाँ पर आप देख सकते हैं जो स्क्रू है वहाँ पे भी कितना काला काला हो गया है। इसको भी हम यही वाला सॉल्यूशन लगा देंगे। ये देखिए, लगाते लगाते से ही ये निकल रहा है। मतलब ये इतना असरदार सॉल्यूशन है, हमने बनाया है। और ये तीनों बर्नरों को मैंने लगा दिया है। अब हम ग्लोव्स पहन लेंगे क्योंकि ये जो सॉल्यूशन हमने बनाया है ये हाथों पे नहीं, नहीं तो ये स्किन में बहुत ज़्यादा जलन करता है, इसलिए ग्लोव्स पहनना बहुत ही ज़रूरी है। मैं पुराने ब्रश के सहायता से ये पूरा अच्छे से घिस लूँगी अच्छा अंदर वाला पार्ट, और ग्लास वाला पार्ट तो हम हल्के हाथों से ही घिसेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने गीले कपड़े से ये पोंछ लिया है, कितना सारा चिकनाहट इसमें से निकला है। और ये लेकिन इतना अच्छे से ये साफ़ हो गया है। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने वो कपड़ा धो धो के तीनों बर्नर को अच्छे से मैंने पोंछ लिया है। और ये बहुत ही असरदार सॉल्यूशन है। अंदर का जो ग्लास वाला टॉप है उसको भी मैं अच्छे से पोंछ लूँगी इस तरह से। और जहाँ जहाँ ये देखिए आप, जहाँ पे स्क्रू में कितना ज़्यादा काला लगा हुआ था वो भी सारा निकल गया और ग्लास टॉप का भी जो भी चिकनाहट थी वो सारी निकल गई। और बहुत ही कम समय में ये हो गया है। मैं बर्नर को वापस लगा रही हूँ। और पीछे वाली जो आप ये पाइपलाइन देख रहे हो ये भी काफ़ी ज़्यादा चिकनाहट हो गई थी, तो उसको भी मैंने वो सॉल्यूशन लगा के साफ़ कर लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो कितना अच्छे से ये साफ़ हो गया है।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा आज का ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और ऐसे ही छोटे छोटे वीडियोस के लिए मेरे साथ बने रहिए। Thank you so much.